Hello friends, welcome back to tricks up to date and we are back with our new video जिस वीडियो में हम बात करेंगे स्पेर की अभी तक हम ने जो भी वीडियो देखी हैं या इससे पहले जो स्केर की इंडियो आप लोगों ने देखी हैं वहां पर आपको जब स्केर निकालना पड़ता है या जो मेरे टिक्स आपको बदाई वहां पर कुछ बाउंडेशन थी मेंस आपको पहले चेक करना पड़ता है कि उसकी लाज की डिजिट फाइव है या नमबर नेर तुदा बेस है लैस देन बेस है या ग्रेटर देन बेस है बट आज के हम वीडियो में बात करेंगे एक ऐसी ट्रिक्स की जिसमें हम किसी भी नमबर का स्केर फाइंड आउट कर प्लस बी रूल आ इक सगे में बढ़ा होगा हम इस रूल को एक्सपेंटिट फाइंड फों में लिखते हैं कैसे लिखते हैं ट्रिक्स इसकेर तो चलिए अज इसी रूल का यूज़ करके हम किसी भी नमबर का स्केर फाइंड देखें कैसे हैं हमें कर्मा क्या है जस्टिस प्लस क्वाट आना है और स्लैस लगाना है फॉर्मुला हमारा यहीं रहेगा इसी तरह हम उसका एक्स्पाइटर फॉर्म में लिखेंगे कोल बेडिजित हम उठाते हैं माल लेजिए हमारे पास 42 है हमें स्केर फैंट उट करना है तो हम क्या मालते हैं यहां पर देम श्लैस लगा रहे थें तो इस A and B तो हम स्केर अप्स्पाइट एक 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 A स्केर मेंस 4 का स्केर 16 2 A B 2 B means 2 x 4 x 2 it's 16 10 लास्ट इस B स्केर मेंस स्केर 2 4 तो अंसर इस हमें क्या दर माया अंसर लिखते हुए हर एक पार्ड में से एक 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 है बाकि जो डिजित बचेंदी वो next में लाप्षाण चाही करी करना है उसको यहां से एक 4 लिखेंगे यहां से 6 लिखेंगे भी जो 1 एक्स्ट आ है यहां पर करी जाएगा 7 and the scale of 42 is 1764 पर देम पर हमारे पास नूमर है 56 scale हम एक पर करना हूँ तो यही ट्रिक हम इस पर यूज करते हैं स्राइस लगा लगते हैं यहां पर यहां पर हमारे पास a less b को scale बन जाता है और हम इसी रूल का यूज करके scale नहीं कर सकता है तो सबसे पाहले a square means 5 कसके हम करेंगे 35 तो 2ab 2ab means 2 x 5 x 6 60 next is d square means 6 का square it's 36 तो तो तक only one digit कम इच पर्ट हम 6 लिखेंगे 3 extra है यहां पे चला जाएगा 3 हो जाएगा 0 plus 3 3 6 extra है 6 हम रहा यहां पे आजाएगा तो यह लास्ट डिजिट है इसमें 31 31 36 is the scale of 56 some next example हमारे पास number बढ़ा लेते हम 97 का scale में पांडूट करना है वही हम 6 हमारे पास बही रहेगी 21 slash बढ़ा के करेंगी सबसे पहले 9 का scale 81 slash 2 into 9 into 7 it's 1 to 6 then 7 scale is 49 then answer is 9 यहां से 4 extra है 4 यहां पे आजाएगा it's 10 10 हम 0 खेंगे next digit carry करेंगे means यहां से हम 13 carry करेंगे left and sorry 13 यहां पे carry करेंगे तो यहां पे 94 हमारे पास 97 का scale आता है 9409 last video हमने देखा था कि किस तरह हम देए इससे भी पहले हम किस number का scale निकाल सकते है जो हम last video में देख चुके है कि यह आपने वीडियो नहीं देखिए तो please हमारे आप part 3 वीडियो आप देख सकते है part 2 & part 3 जहां पे हम digits का इससे भी पहले answer निकाल सकते है यह एक journal rule है जिसमें आपको किसी भी number पे कोई rule या regulation नहीं है कि कौन सा number made to the base है कौन सा greater than base है किसके last में 5 है कुछ भी ऐसा check करने की चुदुत नहीं है आप यह वाला rule कहीं पे किसी भी number पे apply कर सकते है okay friends तो हम last example के साथ एक इजब परो देख लेता है जहां पर हम scale निकालना है हम निगालते है body digits का हमारे पास scale up and out करना है तो यहां पर हम slash लगाने के हमारे पास 2 space है हम 11 और 2 के बीच में भी लगा सकते है 11 हमारा a बंच याए 2 is represent b यजि हम slash यहां पर लगाए तो 1 हमारा a को represent करेगा while b को represent करेगा अब दोनों में से किसी भी तरीके से निकाल सकते है हम दोनों तरीके से निकाल लेंगे इसको दूसरा तरीका हम यहां पर लेखते है तो सबसे पहले में देखते हैं हमने जहां पर a b slash 12 रदिया है इसको तो सबसे पहले a square means 1 का scale it's 1 then 2 will be means 1 into 2 into 12 it's 24 then scale of 12 b square it's 1 for 4 the answer is 4 यहां 14 extra है but इस तरह के digits में क्या करते हैं जहां पर हमने b में 2 digit बनाई है वहां पर हम 2 digit ही रखेंगे जो बागे digit बचेंगे उनको carry करेंगे means यहां पर 14 नहीं 1 extra है 44 हम यहां से लिखेंगे 1 extra है वह यहां पर जाएगा it's 25 हर एक पर पर से हम 2 digit लेंगे क्योंकि हमने last में 2 digit को लिया है और यहां पर आएगा 1 तो 1 1 2 5 4 4 is the square of 112 हम दूसरे इक पर पर देखना है कैसे करेंगी 1 11 slash 2 की हमने तो उसर से करें a square means 1 2 1 then 2 a b 2 a b means 2 into 11 into 2 it's 44 next hookah scale करेंगे हम b square means 4 तो यहां पर हमारे पास last में 1 की digit है तो पहले की तरह हम हर पार में से सिर्फ 1 की digit लिखेंगे बागी की digit को next में carry करेंगे यहां से हम 4 लिखेंगे यह 4 हम यहां पर carry करेंगे 1 1 1 2 1 पर है 4 carry उपके है तो 1 2 5 answer is 1 2 5 4 4 तो friends अब कोई भी rule किसी भी digit पे यह rule apply कर सकते हैं चाहे वो double digit number है या triple digit number है यह आप पर depend करता है कि आप slash कहा लगाते हैं जहां आपको easy लगे scale find out करना क्योंकि हमारे पास 2 digit बन जाती है तो जहां पर आपको easy लगता है कि हम दोनों digits का scale कर पाएंगे करता है